हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope आप सब ठीक है। यार एक सुपर पीसी बिल्ड किया है। इस पीसी का वैल्यू ऑलमोस्ट 2,70,000 तक बन जाता है। इस पीसी में कस्टमर लुक्स के अलावा यार परफॉर्मेंस बेसिक परफॉर्मेंस बेस्ड पीसी बनाया। इसके अंदर सब कंपोनेंट एक बैलेंस्ड है। ऑलमोस्ट यार 4090 का बिल्ड 270 तक बनाना थोड़ा सा मुश्किल रहता है, लेकिन फिर भी हमने बैलेंस करके कस्टमर को बना के दिया। काफ़ी अच्छा पीसी है, जो कस्टमर के माइंड में था उसी के हिसाब से हमने ये कॉन्फ़िगर किया। ये ड्रीम पीसी है कस्टमर को वर्क स्टेशन के लिए, not for gaming editing work तो है ही है, gaming के लिए तो है ही नहीं है, रेंडरिंग के लिए है, ऑफिस वर्क के लिए भी है, उनका थोड़ा प्रोजेक्ट वर्क के लिए भी है। आप जो चाहिए उस यूज़ कर सकते हो, क्योंकि सुपर प्रोसेसर यूज़ किया, 13700 के एफ प्रोसेसर है, बेस्ट प्रोसेसर बोल सकते हो। इन्होंने डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड लिया, इसीलिए मैंने के एफ वाला प्रोसेसर को चूज़ किया। न्यू लेटेस्ट 13 जनरेशन प्रोसेसर है, जिससे आपको हर तरह के एप्लीकेशंस को रेंडर करने के लिए या एडिटिंग करने के लिए, gaming के लिए हेल्पफुल रहेगा। SSD मैंने यूज़ किया एन वी सीरीज़ का N V two one terabyte gen four S S D है। काफ़ी बजट इकोनॉमिकल SSD है, जो ऑलमोस्ट एक 6000 बजट के अंदर आ जाता है। क्या कि हर कस्टमर उतना हायर स्पीड वाला SSD नहीं ले पाता है, तो एन वी टू सीरीज़ जो है जेन फोर के अंदर ही है, लेकिन काफ़ी बजट इकोनॉमिकल SSD बोल सकते हो। रैम मैंने यूज़ किया है थर्टी टू जी बी कोर्सेर का six thousand mega sixteen into two का किट, नॉन आर जी बी, थोड़ा सा लो प्रोफाइल वाला किया है क्योंकि थोड़ा हाई आर जी बी वगैरह कस्टमर को नीड नहीं था। सिक्स थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ से इससे ऊपर रैम की ज़रूरत है ही नहीं है, और six four double zero megahertz वगैरह आती है, लेकिन कस्टमर ने बोला सिक्स थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ मेरे लिए स्टेबल है। और ये SSD जो है ना three thousand five hundred M B read and write speed रहती है। हालांकि gen four S S D five thousand, six thousand, seven thousand M B P S तक की आती है, सेवन थाउजेंड फोर फिफ्टी तक का भी है सैमसंग में, लेकिन उनको थोड़ा बजट इकोनॉमिकल में चाहिए था, इसलिए हमने ये चूज़ किया। भाई आर्टिक का two forty M M cooler आता ही है, उसके अलावा टू एटी एम एम का हमने कूलर यूज़ किया। कस्टमर बोला कि यार मेरे लिए two eighty M M cooler more than enough है, आप थोड़ा A R G B non R G B जो भी रहे मुझे दे देना। नॉन आर जी बी भी दे सकते थे लेकिन स्टॉक नहीं था, इसलिए ए आर जी बी वाला टू एटी एम एम का हमने ए यू दिया। Motherboard Z seven ninety U D A C series का दिया है। सिक्स नाइन्टी के अंदर बायोस अपडेट करना पड़ता है, लेकिन सेवन नाइन्टी के अंदर हमने बायोस वगैरह अपडेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेवन नाइन्टी सीरीज़ के अंदर ये मदरबोर्ड के अंदर वाईफाई भी है, ब्लूटूथ भी है। वाईफाई थोड़ा एसी सीरीज़ का वाईफाई रहता है। ए एक्स सीरीज़ अगर आप लेते हो तो जिसके अंदर आपका वाईफाई सिक्स भी आ जाता है, इसके अंदर थोड़ा डाउनग्रेडेड वाईफाई रहता है। और Power supply मैंने लिया थाउजेंड फिफ्टी वाट्स का COOLER MASTER का P C I express gen five point O supported वाला। हालांकि सर को मैंने बताया था थाउजेंड टू फिफ्टी वाट्स जाने के लिए, लेकिन उन्होंने बोला थाउजेंड फिफ्टी वाट्स मैंने कैलकुलेट किया है, मेरे लिए सफिशिएंट है। कस्टमर के रिकमेंडेशन पे थाउजेंड फिफ्टी वाट्स का हमने COOLER MASTER का ये new P C I express five point O वाला हमने लिया है जो 600 वाट्स तक का ऑलमोस्ट आपका पावर आउटपुट सपोर्ट करता है। अभी आते हैं final and best product R T X forty ninety. Palit की तरफ से आने वाला यार एक सुपर ग्राफिक कार्ड है जो गेम रॉक सीरीज के अंदर आता है। ये आपको डायमंड जैसा दिख रहा है ना, ये ग्राफिक कार्ड में भी डायमंड जैसा आपको दिखता है। हालांकि ये वर्टिकल माउंट अगर जीपीयू करते हो तो यार एक लुक्स के अंदर सुपर दिखता है, लेकिन कस्टमर ने वर्टिकल माउंट किया नहीं। ये काफ़ी बजट इकोनॉमिकल था, इसीलिए इसको कस्टमर ने चूज़ किया है। और अगेन तीन साल वारंटी आता है सभी कंपोनेंट्स का, कोई आपको सर्विस के लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं अगर मेरे से खरीदते हो। Power supply आपको टेन इयर्स वारंटी रहता है COOLER MASTER का, और न्यू जनरेशन वाला Power supply है आर्टिक का, आपको तो छः साल वारंटी रहता है। Processor तीन साल वारंटी है, रैम दस साल वारंटी है, SSD अगेन आपको तीन साल वारंटी है, मदरबोर्ड का आपको तीन साल वारंटी रहती है। और इस पीसी का यार कंपोनेंट ही दिखा दिया हूँ, अभी बिल्ड हो रहा है, थोड़ी देर में आपको पीसी बिल्ड होने के बाद मैं लुक्स भी दिखाता हूँ। सिंपल लुक रहेगा, आरजीबी ज़्यादा मैटर नहीं है कस्टमर को, ये परफॉर्मेंस बेस्ड पीसी है जो एक 270 में बन जाता है। आपको भी ऐसा पीसी बिल्ड करना है तो स्टोर विजिट कर सकते हो। अभी मैं एंड तक देखना, पीसी दिखाता हूँ आपको। चलो भाई पीसी बिल्ड वगैरह हो गया, अभी मैं आपको लुक्स दिखा देता हूँ। सिंपल लुक रहेगा, फ्रंट में मैश आता है इंटेक के लिए, एक इन-, इंटेक के लिए फ़ैन कंपनी से आता है, लेकिन हमने दो नॉन आरजीबी के ही कोर्सेर के ही एक्स्ट्रा फैंस लगाए हैं। टॉप में टू एटी एम एम का ए ई ओ फिक्स कर दिया, बैक एक एग्जॉस्ट फैन है, और ग्राफिक कार्ड आप देख सकते हो गेम रॉक, आपको एक सिंपल लुक वाला। हालांकि कस्टमर को आरजीबी वगैरह नहीं चाहिए था, फिर भी हमने, हमने क्या पैलेट ने थोड़ा सा आरजीबी दे दिया, और काफ़ी बजट इकोनॉमिकल ग्राफिक कार्ड है और तीन साल वारंटी के साथ में आता है। और यार लुक्स भी देखिए, एक सिंपल लुक के साइड व्यू में थोड़ा बहुत आरजीबी है, लेकिन कस्टमर को आरजीबी का कोई मैटर ही नहीं था। हालांकि मैं आपको ये बताना भूल गया, आर्टिक के जो कूलर रहता है ना, उनका पंप की क्वालिटी एक अलग लेवल की रहती है। आप खुद देख सकते हो, पंप के ऊपर भी एक छोटा सा फैन रहता है, जीपीयू श्राउड रहता है, बैक कनेक्टिविटी आप देख सकते हो, तीन डीपी पोर्ट, एक एचडीएमआई पोर्ट के साथ में ये रहता है। मदरबोर्ड में वाईफाई वगैरह सब कुछ है। चलो ये था भाई एक ultimate non RGB performance based PC जो हर तरह के एडिटिंग के लिए, रेंडरिंग के लिए यूज़ हो जाएगा। सर क्या यूज़ के लिए आपने लिया पीसी? gaming के लिए भी यूज़ हो जाएगा। ओके चलो, कस्टमर को लुक्स ज़्यादा नहीं चाहिए था, परफॉर्मेंस चाहिए था। आपको भी ऐसा पीसी बिल्ड करना है, डिस्क्रिप्शन पे लोकेशन रहेगा, नंबर रहेगा, आप विजिट कर सकते हो सुपर कंप्यूटर लैपटॉप पे।